तो इसी तरीके से बाकी उदाहरण देखिए, प्रतिधन एकम, ई और ए जब आपस में ये मिलेंगे, क्योंकि समान स्वर नहीं है, ई या छोटा ई या बड़ा ई के बाद यहाँ पर असमान स्वर आ रहा है, ए आया है तो ये य में परिवर्तित हो जाएगा तो शब्द निर्मित होगा प्रत्येकम। नदी धन अपि, ये हो गया नद्यपि। सुधी धन उपास्य सुध्युपास्य। अब अगला देखते हैं। छोटा ऊ या बड़ा ऊ के बाद असमान स्वर वर्ण आने पर ये परिवर्तित हो जाएगा व में। अब देखिए छोटा ऊ, ध में छोटे ऊ की मात्रा है, इसके बाद असमान स्वर आया हुआ है अ। जब ये दोनों आपस में मिलते हैं तो ये किसमें परिवर्तित हो जाता है? व में। तो इसका जो शब्द बना वो बना मधुवरी। इसी प्रकार पठतु धन अत्र, ये शब्द बना पठ पठ त्वत्र सु प्लस आगतम। सौ में किसकी मात्रा लगी हुई है? छोटे ऊ की। और बाद में कौन सा है? आ, कौन सा स्वर है? देखो असमान है, छोटा ऊ और आ। जब छोटे ऊ के बाद जब असमान स्वर आता है, जब ये दो आपस में मिलेंगे तो ये व में परिवर्तित हो जाएगा, तो शब्द बना स्वागतम। लघु प्लस आदाय, लघु प्लस आदाय हो गया लघुआदाय। करोतु प्लस एवं, शब्द बना करोत्वेवं। ग्रामेषु प्लस एवं, शब्द बना ग्रामेष्वेवं। इसी प्रकार री या री के बाद असमान स्वर वर्ण आने पर रौ धन स्वर वर्ण, अर्थात ये किसमें परिवर्तित हो जाता है? री के बाद यदि कोई असमान स्वर आता है तो ये परिवर्तित हो जाता है रौ में, तो इस, इससे शब्द बना पित्राज्ञा। इसी प्रकार मातृ प्लस अंशः, तो ये बना मातृंशः। अगला देखिए, री के बाद असमान स्वर वर्ण आने पर, यहाँ देखिए री है, इसके बाद असमान स्वर वर्ण आ रहा है, तो ये दोनों जब आपस में मिलेंगे तो क्या किसमें परिवर्तित हो जाएगा? ल में। तो यहाँ पर ये शब्द बन जाएगा लाकृति ही, ये शब्द बनेगा इसका लाकृति। आज का वीडियो मेरा यहीं पर समाप्त होता है और अगली संधि लेकर मैं जल्द ही आपके सम्मुख उपस्थित होंगी। धन्यवाद। नमस्कार बच्चों, हम आज पढ़ेंगे स्वर संधि का पांचवा भेद अयादि संधि, इस जिसका सूत्र है एचो अय वाया वह। इसका सूत्र क्या है? एचो अय वाया वह, एचो अय वाया वह। अब देखिए परिभाषा, जब ए, आई, ओ और औ से परे कोई स्वर वर्ण हो, ए, आई, ओ और औ से परे कोई स्वर वर्ण हो तो ए परिवर्तित हो जाता है ऐ में, आई परिवर्तित हो जाता है आय में, ओ परिवर्तित हो जाता है औ में और औ परिवर्तित हो जाता है आव में। तब क्या होता है? अयादि संधि होती है। देखिए ए, आई, ओ, औ क्रमशः किसमें बदल जाते हैं? ऐ, आय, अव, आव। अब इसे हम उदाहरण उदाहरण से समझेंगे। देखिए ए के बाद कोई स्वर आता है तो वो किसमें परिवर्तित हो जाता है? ए से परे यदि कोई स्वर वर्ण है, यहाँ पे ए की मात्रा है देखिए च में, और इसके परे यहाँ स्वर वर्ण है अ। जब ये दोनों आपस में मिलेंगे तो शब्द बनेगा क्या? चयनम। तो अय में परिवर्तित हो जाएगा तो शब्द बना चयनम। इसी प्रकार ने, ए, धन, अ, ए और अ जब आपस में मिले तो परिवर्तित हुआ, परिवर्तन हुआ अय और शब्द बना नयनम। इसी प्रकार शे धन अनम क्या बना? शयनम। और इसी प्रकार से संचय प्लस अनम क्या बना? संचयम। ये नया शब्द, इससे शब्द का निर्माण हुआ। इसी प्रकार देखिए अब ऐ के बाद कोई स्वर आता है तो वो किसमें परिवर्तित हो जाता है? आय में। जैसे नई धन अकह, नई अर्थात ऐ की मात्रा, इसके बाद देखिए स्वर वर्ण आया है, जब ऐ और अ आपस में मिलेंगे तो ये परिवर्तित हो जाएगा किसमें? आय में। तो यहाँ पर जो शब्द निर्मित होगा वो बनेगा नायकः। इसी प्रकार शय धन अकह क्या बना? शायकः। दई धन अकह दायकः आय। और गई प्लस इका क्या बन गया? गायिका। अब देखिए नेक्स्ट।